तो बच्चों कैसे हैं आप सब, बहुत बहुत स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज का ये वीडियो class 10th के बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं class 10th का जो आपका maths सब्जेक्ट है, हिंदी में जिसको आप गणित विषय भी बोलते हैं, इसका cbse का mid term का syllabus देखने वाले हैं। जो आपका mid term एग्जाम होने वाला है उसके लिए आपको maths में से कौन-कौन से चैप्टर पढ़ने हैं और कौन-कौन से चैप्टर नहीं पढ़ने हैं, ठीक है। बिल्कुल ध्यान से देखिएगा इस वीडियो को, क्योंकि इस एक वीडियो के अंदर ना आपको मैं पूरा syllabus बताने वाला हूँ mid term का, ठीक है। हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में बताने वाला हूँ, तो अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं, और अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं तो भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं। दोनों ही मीडियम के बच्चों को सेम फायदा मिलने वाला है इस वीडियो, ठीक है। और अगर आप चाहते हैं कि इस चैनल पर इसी प्रकार की वीडियोस मैं डेली लेकर के आता रहूं आपके लिए, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए। जितना ज़्यादा वीडियो को लाइक करेंगे उतना ज़्यादा हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और वीडियोस को बनाने के लिए। आपका एक लाइक हमारा मोटिवेशन का जो लेवल है उसको लाखों करोड़ों गुना बढ़ा देता है, जिससे एक अंदर से आवाज़ आती है कि जय सर क्या कर रहे हैं आप, वीडियोस बनाइए बच्चों के लिए, बच्चे वीडियोस को लाइक कर रहे हैं, ठीक है। तो हम आपके लिए वीडियोस लेकर के आते रहते हैं। आगे चलते हैं। अगर आपका कोई भी डाउट रहता है जो आप मुझसे पूछना चाहते हैं पर्सनली, तो इंस्टाग्राम पर आप आ सकते हैं, वहाँ पर मेरा आईडी देख सकते हैं, मतलब ये मेरा आईडी है बेसिकली जय झा जीरो सेवन। ये आईडी जैसे ही आप सर्च मारेंगे ना इंस्टाग्राम पे, तो मेरा इंस्टाग्राम का जो आईडी है देखने को मिल जाएगा। और बेसिकली इसको यूज़र नेम बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पर काफ़ी लंबे समय के बाद वीडियो में बना रहा हूँ, थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी अपना 110% दूंगा। तो ये मेरा आईडी है, फॉलो मार लीजिएगा, एक फॉलोअर बढ़ जाएगा। कोई भी डाउट रहता है मुझे डीएम कर दीजिएगा इंस्टाग्राम पे, यानी डायरेक्ट मैसेज कर दीजिएगा। जैसे ही मुझे समय मिलेगा मैं आपको रिप्लाई जरूर करूंगा, ठीक है। अगर अभी तक आप हमारे class 10th के टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन नहीं हुए हैं तो वहाँ पर जरूर ज्वाइन हो जाइए। वहाँ पर जैसे ही आप ज्वाइन होंगे तो इंपॉर्टेंट अपडेट, पीडीएफ, नोट्स वगैरह हम आपको वहाँ पर प्रोवाइड करवाते रहते हैं, ठीक है। टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन होने के लिए सिंपली आपको टेलीग्राम ऐप पे जाना है और वहाँ पर सर्च बार में सर्च करना है Learning King 10th। ये जैसे ही आप सर्च करेंगे बिना स्पेस दिए तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल देखने को मिल जाएगा, उसमें ज्वाइन हो जाइएगा। इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको मिलने वाली है फ्यूचर के अंदर, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। देखिए यहाँ पर syllabus को समझने से पहले ये समझिए कि class 10th का जो आपका गणित यानी कि maths सब्जेक्ट है, मैथमेटिक्स जो ये सब्जेक्ट है, इसके अंदर किताब कितना होने वाला है। तो किताब की अगर मैं बात करूं यानी बुक्स की बात करूं तो बुक आपका एक ही होने वाला है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे। यहाँ पर बस लैंग्वेज का फर्क रहेगा, हिंदी मीडियम में कुछ इस तरह से किताब रहेगा आपका और इंग्लिश मीडियम में कुछ इस तरह से बुक रहेगा आपका, ठीक है। ये आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर हम लोग अपना syllabus समझ लेते हैं। पहले मैं आपको हिंदी में बताता हूँ, देन इंग्लिश में बताऊंगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपका बुक का विषय सूची वाला पेज होता है एनसीईआरटी का, वो मैंने निकाल लिया है। और जो जो चैप्टर मैंने इस तरह से गोला लगा रखे हैं वो सारे चैप्टर आपको पढ़ने हैं, ठीक है। जैसे कि पहला जो चैप्टर है आपका वास्तविक संख्याएं, ये आपको पढ़ना है। फिर सेकंड जो आपका चैप्टर है बहुपद, ये भी आपको पढ़ना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं उसके अंदर के टॉपिक्स भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। मैं आपको चैप्टर बताते चलता हूँ, ठीक है। उसके आगे चलते हैं, दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म करके ये जो चैप्टर है ये भी आपको पढ़ना है। द्विघात समीकरण वाला चैप्टर mid term के लिए आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। आगे चलते हैं, ये जो पांचवा चैप्टर है आपका एपी वाला, ये नहीं पढ़ना है आपको।
सिक्स जो आपका चैप्टर है त्रिभुज यानी कि ट्राइंगल वाला, ये आपको पढ़ना है mid term के लिए। आगे चलते हैं, जो सातवां चैप्टर है आपका निर्देशांक ज्यामिति वाला, ये चैप्टर भी आपको पढ़ना है mid term के लिए। आठवां जो चैप्टर है आपका त्रिकोणमिति का परिचय वाला, ये भी आपको पढ़ना है। उसके आगे चलते हैं, नौवां चैप्टर जो है आपका त्रिकोणमिति के कुछ अनुप्रयोग करके, ये भी पढ़ना है आपको। वृत्त वाला जो सर्कल वाला चैप्टर है ये आपको नहीं पढ़ना है mid term के लिए। और ग्यारहवां जो चैप्टर है आपका वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल, ये आपको पढ़ना है mid term के लिए। क्लियर। आगे चलते हैं, बारहवां जो चैप्टर है आपका पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन करके, ये वाला चैप्टर नहीं पढ़ना है mid term के लिए। और तेरहवां जो चैप्टर है आपका सांख्यिकी वाला, ये आपको पढ़ना है mid term के लिए। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अब जो आपका इंग्लिश मीडियम में syllabus है इसको समझ लीजिए। देखिए यहाँ पर syllabus आपका वही रहने वाला है, बस यहाँ पर मीडियम बदल जाएगा। अभी हमने हिंदी मीडियम में डिस्कस किया, अब हम लोग इंग्लिश मीडियम में डिस्कस करेंगे। ठीक है, इंग्लिश मीडियम में आपका ये वाला बुक रहेगा, ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। बुक भी सेम है, बस वही लैंग्वेज का फर्क है, यहाँ पर इंग्लिश मीडियम आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो इस तरह से आपका जो ये रियल नंबर वाला फर्स्ट चैप्टर है ये पढ़ना है। ठीक है, सेकंड चैप्टर भी आपको पढ़ना है। इसके आगे चलते हैं, थर्ड चैप्टर जो है ये भी पढ़ना है आपको, फोर्थ चैप्टर नहीं पढ़ना है। क्लियर। आगे चलते हैं, फिफ्थ चैप्टर जो एपी वाला है ये भी आपको नहीं पढ़ना है mid term के लिए। उसके आगे चलते हैं, ट्रायंगल्स वाला चैप्टर जो छठा चैप्टर है ये पढ़ना है। ठीक है, और सातवां जो चैप्टर है ये भी आपको पढ़ना है। उसके आगे चलते हैं, आठवां, नौवां और ग्यारहवां ये चैप्टर आपको पढ़ना है। सर्कल वाला यानी वृत्त वाला चैप्टर आपको नहीं पढ़ना है mid term एग्जाम्स के लिए। क्लियर। चलिए आगे चलते हैं, बारहवां जो चैप्टर है आपका सरफेस एरियाज एंड वॉल्यूम्स करके, ये भी नहीं पढ़ना है। तेरहवां जो चैप्टर है आपका ये आपको पढ़ना है mid term के लिए। ठीक है, उसके आगे चलें तो यही था आपका syllabus mid term के लिए मैथ सब्जेक्ट का आपका। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। जो आपका syllabus आता है mid term, प्री बोर्ड और बोर्ड के लिए इस तरह से डिवाइड करके syllabus जो आता है वो आपका डीओई जारी करता है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, ठीक है, जो आपका cbse की तरफ से syllabus आता है वो बोर्ड एग्जाम का syllabus आता है, यानी कि एनुअल syllabus आता है। ठीक है, और डिवाइड करके जो syllabus आता है यानी कि mid term के लिए, प्री बोर्ड के लिए और आपका बोर्ड एग्जाम के लिए, इस तरह से अलग अलग जो syllabus बताया जाता है कि इन सभी एग्जाम्स के लिए क्या क्या पढ़ना है, क्या क्या नहीं पढ़ना है, ये आपको डीओई बताता है। तो डीओई की तरफ से जो syllabus आया हुआ है वहाँ पर कुछ चीज़ें जो है स्पेसिफिकली मेंशन्ड है हर एक जो आपका सब्जेक्ट का syllabus है उसके अंदर। जैसे मैथ की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर भी ये बात मेंशन है कि 15 सितंबर 2023 तक आपका ये जो syllabus है वो पूरा किया जाना चाहिए, यानी कि जो भी मैंने आपको syllabus बताया है वो आपका 15 सितंबर तक कंप्लीट हो जाना चाहिए। उसके बाद आपका यहाँ पर मेंटल मैथ वगैरह के बारे में बता रखा है कि इसकी क्रियाकलाप वगैरह होंगे, और फिर आपका मध्यावधि परीक्षा यानी कि जो mid term का पेपर होता है वो होगा। उसके बाद यहाँ पर मतलब रिविजन वर्क कह लीजिए, फिर वो चलेगा, फिर आगे चल के प्री बोर्ड की तैयारी होगी, फिर बोर्ड का तैयारी होगी। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पर ये अलग से इंस्ट्रक्शंस बता रखी थी जो मैंने आपको बता दिया। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। यही था आपका syllabus बच्चों। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए। देखिए जितना ज़्यादा वीडियो को लाइक करते हैं उससे हमारा मोटिवेशन लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। ठीक है, तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पर अगर आप नए आ गए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी तो साल की शुरुआत है भैया, अभी तो आपको बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग जो कंटेंट है वो मिलने वाला है चैनल के ऊपर, जैसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो गया, सैंपल पेपर हो गया, ठीक है, इस तरह के कंटेंट आपको मिलते रहेंगे। उसके लिए आपको क्या करना है, SUBSCRIBE के बटन को दबाना है। जैसे ही आप SUBSCRIBE करेंगे, आप हमारे Learning King 10th, ये जो हमारा यूट्यूब चैनल कह लीजिए, फैमिली वाला जो चैनल है, यानी कि आप अगर जुड़ते हैं तो आप हमारे इस परिवार का हिस्सा बन जाएंगे, ठीक है। इतना बड़ा जो हमारा बच्चों का परिवार है, इसमें जुड़ जाएंगे। और, और भी अपडेटेड रहने के लिए आपको क्या करना है, जैसे ही आप SUBSCRIBE के बटन पे क्लिक करेंगे, आपको बेल का यानी घंटी या घंटा कुछ भी कह सकते हैं, उसका आइकन देखने को मिलेगा, उसको प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, जिससे कि जो भी हम नया वीडियो अपलोड करें आपके लिए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फोन पर आ जाया करे, जिससे कि आप उस वीडियो को देखेंगे और आपकी जो एग्जाम की तैयारी होगी वो और भी बेहतर से बेहतर तरीके से हो सकेगी। आज के लिए इतना ही बच्चों, मिलता हूँ आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, खुश रखिए सभी को। जय हिंद, वंदे मातरम।